दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने blogger के blog पे google adsense की एड को कैसे सेटअप कर सकते हो। तो इस वीडियो को पूरा Step By Step देखना, क्योंकि मैंने इस वीडियो में डिटेल में बताया है कि किस तरह से आप अपने google adsense की Ads को अपने blog पे लगा सकते हो, कहां कहां पे आपको अपने blog पे Ads लगाने से फायदा होगा, ज्यादा क्लिक्स मिलेंगे जिससे आपकी ज्यादा अर्निंग होगी, और कौन-कौन सी सेटिंग्स को ऑन करना है, इस वीडियो में मैंने बहुत ही अच्छे से बताया, तो वीडियो को पूरा देखना। तो चलिए शुरू करते हैं किस तरह से Ads को लगाया जाता है blog के ऊपर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा blogger के blog पे google adsense की एड कैसे लगाते हैं जब आपका अकाउंट अप्रूव हो जाता है, और कौन सी Ads बेस्ट होती हैं, कहां-कहां blog पे लगानी चाहिए, ये सब चीजें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो ये मेरे एक सब्सक्राइबर का blog है जिसको AdSense का अप्रूवल मिला है, तो मैं आपको इस पे लगा के दिखाता हूं। आपको जब भी AdSense का अप्रूवल blog पे मिलता है तो आपको Ads कहां पे लगानी है, कैसे लगानी है, क्या कुछ प्रोसीजर है, तो मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। सबसे पहले आपको क्या खोलना है, अपने मोबाइल पे या फिर लैपटॉप कंप्यूटर पे आपको AdSense dot com लिखना है अपने ब्राउजर में, और यहाँ पे आपको क्या करना है, जिस भी आईडी से आपका blog है या फिर अगर आपने अलग से अप्लाई किया AdSense के लिए, आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है आपकी उसी जीमेल आईडी से यहाँ पर। उसके बाद आपके सामने AdSense का इंटरफेस यहाँ पे खुल जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा Ads का, इस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं यहाँ पे काफी सारे ऑप्शंस आएंगे, तो यहाँ पे मैं आपको Step By Step बताता हूँ आपको क्या करना है। सबसे पहली चीज आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए जो ऑटो Ads का ऑप्शन है, इसको यहाँ से एडिट करके इसको सबसे पहले ऑन कर देना है। इस ऑटो Ads के ऑप्शन को जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे ऑटो Ads पे, इसको ऑन रखना है। मैंने ऑलरेडी ऑन किया हुआ है। और उसके बाद नीचे क्लिक करना है ऑप्टिमाइज एग्जिस्टिंग एड यूनिट्स, इसको भी क्लिक करके अप्लाई टू सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे सेव कर देना है इसे। ये काम आपको सबसे पहले करना है। इसके बाद दूसरी चीज आती है कि हमने अपनी Ads कैसे बनानी है, अगर हमने कहीं पे एड लगानी हो और कहाँ पे लगानी चाहिए जिससे ज्यादा फायदा होगा, वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे क्या करना है, बाय एड यूनिट करना है। तो यहाँ पे आपको काफी सारी Ads मिलेंगी। आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ पे डिस्प्ले एड बनानी है, तो डिस्प्ले एड पे क्लिक करेंगे और हम यहाँ पे क्लिक करेंगे वर्टिकल पे। वर्टिकल पे करने के बाद हम करेंगे फिक्स्ड साइज यहाँ पे, और यहाँ पे हम साइज लिख देंगे यहाँ पे 300 और यहाँ पे हम लिखेंगे इंटू 600, इस तरीके से यहाँ पे साइज कर देंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, क्रिएट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्रिएट पे क्लिक करते हैं, इससे पहले आपको नाम देना है, तो यहाँ पे हम नाम दे देते हैं वर्टिकल 300, ताकि हमें पता लग जाए, और इंटू 600, या फिर आप दे सकते हो इसको साइड बार, क्योंकि हम इसे साइड बार में लगाने वाले हैं, तो साइड बार नाम दे दिया, क्रिएट पे क्लिक कर दिया। जैसे ही हम क्रिएट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको कोड मिलेगा, कॉपी कोड स्निपेट पे क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद पहले मैं आपको दिखा दूं इसको लगाने कहाँ वाले हम। ये blog है, हम यहाँ पे लगाएंगे, देखिए ये वाली जो जगह है इस जगह पे लगाएंगे।
और इस पे कैसे लगाना है, blog को ओपन कर लेना है, लेआउट पे आना है। ज़्यादातर ब्लॉग्स में ये जगह जरूर होती है जिसे हम राइट साइड बार बोलते हैं। और आपको क्या करना है, नीचे आना है थोड़ा, यहाँ पे देखिए साइड बार के नाम से ऑप्शन होगा, यहाँ पे ऐड अ गैजेट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नीचे आना है थोड़ा सा H T M L JavaScript पे क्लिक करना है और यहाँ पे लिखना है एडवर्टाइजमेंट। इसके बाद आपको क्या करना है, कंटेंट पे क्लिक करना है, जो कोड पेस्ट किया था वो यहाँ पे रख देना है और सेव पे क्लिक कर देना है। इसके बाद हम क्या करेंगे, अपने blog पे जाएंगे, रिफ्रेश करेंगे और रिफ्रेश करने के बाद देखिए अभी यहाँ पे एड शो हो चुकी है। देखिए जो हमने लगाई थी। अब इस एड को लगाने का क्या फायदा है मैं आपको बताता हूँ। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे यहीं क्यों लगाई। जब भी आप कोई आर्टिकल पढ़ोगे, देखिए मैंने आर्टिकल खोला और जब भी आप कोई आर्टिकल पढ़ोगे, आर्टिकल के बाद देखिए यहाँ पे नीचे जब हम आते हैं तो लास्ट में क्या होगा, ये हमें यहाँ पे एड शो होगी नीचे की साइड। यहाँ पे अभी नई नई लगाई है इस वजह से शो नहीं हो रही है, बट आपको ये आर्टिकल के नीचे शो होगी, जिस वजह से क्या होता है क्लिक के चांसेस थोड़े बढ़ जाते हैं। इसके अलावा अगर आप blogger पे जो मैंने ऑटो Ads ऑन करवाई है उसकी वजह से देखिए आपके आर्टिकल में भी एड ऑटोमेटिकली शो हो जाएंगी। दूसरी जगह जहां आप एड लगा सकते हो वो होता है ये वाला एरिया, यानी लोगो के साइड में। अब ये वाली एड कौन सी होती है ये भी मैं आपको बताता हूँ। दोबारा से हम अपने AdSense अकाउंट में आ जाएंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, डिस्प्ले एड पे क्लिक करेंगे। डिस्प्ले एड पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे हॉरिजॉन्टल पे क्लिक करेंगे। हॉरिजॉन्टल का मतलब इस तरह की एड। यहाँ पे हम रिस्पॉन्सिव ही रखेंगे इसे, यहाँ पे कोई हम कोड नहीं करेंगे। यहाँ पे हम डाल देंगे हॉरिजॉन हेडर ऐड कर देते हैं हम इसे, लोगो के पास रहेगी इसलिए हेडर लोगो कर देते हैं। इसके बाद क्या करना है, इसको कुछ नहीं छेड़ना, सेटिंग को क्रिएट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्रिएट पे क्लिक करते हो कॉपी कोड स्निपेट का ऑप्शन आएगा। दोबारा से अपने blog पे आना है। अब देखिए हम अपनी एड कहाँ लगा रहे हैं, यहाँ पर इस जगह जहाँ पे Ads वन लिखा आ रहा है यहाँ पे लगाएंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, आपके लोगो के साइड में जहाँ पे आपका लोगो होता है वहां पे आपको देखिए यहाँ पे लोगो आ रहा है, ज्यादातर सभी blogger की थीम्स में यही होता है। साइड में ऑप्शन मिलेगा, इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद हमने क्या करना है, इसके टाइटल में कुछ नहीं डालना और जो हमने कोड कॉपी किया था उसको यहाँ पेस्ट कर देना है और सेव कर देना है। जैसे ही हम ये करते हैं दोबारा से वापस आते हैं और यहाँ पे देखना एड शो होने लग जाएगी अपने आप ही। इस तरीके से आप हेडर में एड शो करवा सकते हो। तो दूसरी चीज ये क्यों जरूरी है, जब भी हम मोबाइल पे देखेंगे तो सबसे पहले हमें यही एड दिखने वाली है, तो एक सबसे अच्छी जगह होती है जहां आप अपनी एड लगा सकते हो। इस तरीके से आप अपने blog में इन जगह पर जरूर Ads लगाएं, क्योंकि इन जगह Ads लगाने से क्या होता है कि हमारे क्लिक के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ऑटो Ads जो हमने ऑन करवाई हैं अभी, उसकी मदद से blog क्या करता है, गूगल क्या करता है, देखिए जैसे नीचे आ रही हैं ये ऑटो Ads ने किया, यहाँ पे आ रही हैं ये ऑटो एड ने किया, और जो आर्टिकल के बीच में आएंगी वो भी ऑटो Ads कर देगी। लेकिन हम अपनी एड कैसे लगा सकते हैं वो भी आपने यहाँ पे जान लिया। लेकिन इन दो जगह पे एड आपको जरूर लगानी है, इससे क्लिक के चांसेस थोड़े से बढ़ जाते हैं।
तो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को LIKE करें, चैनल को SBSCRIBE करें। अगर आपका blogging से जुड़ा कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट करें, मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा।